प्रभु ईश्मसी के नामने प्रभाद बंदन यहुनर अचित्व समाचार छटवा अध्याय उसकी नवी आयत यहां एक लड़का है जिसके पास जव की पांच रोपी और दो मचलिया है एक बालक का छोटा सा समर्पन बहुत बड़ा चरित्र बन गया आज के समर्पन को परमेश्वर कल की बहुत बड़ी बात बना सकता है एश्मसी को मान के उनके पीछे चरह हुओ को सिर्फ आत्मिक भोजन ही नहीं बलकि बहुत तिक आहार देनी में भी उन्होंने ध्यान दिया बोजन को भूल के परमेश्वर की संदी में आये हुए लोगों को नाख खतम होने वाला भोजन दिया परमेश्वर में कितना दिया उससे भी जादा कैसे दिया इस बात को परमेश्वर मूल ले देते हैं हमारे हाथ के थोड़े से को जब हम परमेशुर के हाथों में देते हैं तब वे हमको और औरों को भी अनुग्रह बनेगा अगर तेरा तेरे हाथ में ही रहेगा तो सिर्फ तेरी भूख ही खतम होगी और अगर वही परमेश्वर को देते हैं तो आपकी और औरों की भी भूग खतम होगी इसलिए जो है उसको जिसके पास नहीं है उसके साथ बाटे और जो है उसको बढ़ाने वाले परमेश्वर के हाथों में दे परमेश्वर हमको अनुग्रहित करे ही हमारे सुर्गी पिता परमेशwarz इस सुंदर सुभा के लिए तरह सुती और धनिवात करते हैं हमारे पास जो है वो परमेशर के हाट तों में देखे दूसरों को भी अनुख्र होने के लिए परमेशर मदद करना कार्तना सुना इसके छिए धनिवाद रगुई श्मसी के नाम से मांगते हैं आमेन दी दी आहें दी दी आहें दी दी आहें श्मसी